इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं साउंड वेव के बारे में। साउंड वेव का जो बचा हुआ टॉपिक है उसको डिस्कस करने वाले हैं। अभी आप देख सकते हो कि कैसे फिजिक्स आपस में इंटर रिलेटेड है, काफ़ी चैप्टर से हम देख सकते हैं। जैसे सबसे पहले हमने देखा था SHM, simple harmonic motion. उससे पहले हम ऑक्सिलरेटरी मोशन देखे थे, तो और उसके बाद हमने डिस्कस किया था कि कैसे होता है वेव्स फॉर्मेशन। तो जो सिंपल हार्मोनिक मोशन है और वेव फॉर्मेशन है, सब आपस में रिलेटेड है, क्योंकि वेव भी जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, सेम टाइम में सेम साइकिल बनाते हैं। क्लियर? तो आप देख रहे हो कि कैसे रिलेटेड है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे sound वेव के बारे में और जो बाकी टॉपिक है। जैसे तो अभी क्वेश्चन उठता है कि हम डिस्कस क्या क्या कर चुके हैं। एक मिनट में मैं पुराना बात सब बता दे रहा हूँ। सबसे पहले हमने डिस्कस किया कि साउंड वेव होता क्या है। साउंड वेव से पहले हमें पता होना चाहिए कि वेव होता है दो टाइप का, एक होता है मैकेनिकल, एक होता है नॉन मैकेनिकल। मैकेनिकल का मतलब है वो किसी मीडियम की ज़रूरत होती है उसे पास करने के लिए। मैकेनिकल वेव का दो टाइप होते हैं, एक होता है ट्रांसवर्स और एक होता है लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल में होता है कि वेव का जो प्रोपागेशन है और जिस मीडियम, क्योंकि आपको पता है बिना मीडियम के पास हो नहीं सकता, वेव का जो प्रोपागेशन और मीडियम का जो प्रोपागेशन दोनों सेम डायरेक्शन में होता है, और साउंड वेव इसी का एग्जाम्पल है। तो साउंड वेव को आप सिंपल बोल सकते हैं, sound wave is longitudinal mechanical wave. Sound wave is a longitudinal mechanical wave. Example हमने साउंड वेव के दिया है। उसके बाद हमने लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव को तीन टाइप से डिवाइड कर सकते हैं। एक वो वाला साउंड जो हमें सुनाई देता है, और एक होता है इंफ्रासोनिक जो बहुत ज़्यादा तेज होता है, जिसकी फ्रीक्वेंसी बिल्कुल कम होती है। फ्रीक्वेंसी कम तो वेवलेंथ ज़्यादा। अब भाई जो वेवलेंथ जिसका बहुत ज़्यादा होता है बहुत लाउड होता है, जिसका वेवलेंथ बहुत ज़्यादा, जिसका वेवलेंथ बहुत ज़्यादा ऐसे होता है ना, वेवलेंथ ये वाला लेंथ, वो बहुत ज़्यादा लाउड होता है। क्लियर? हम आगे डिस्कस करेंगे और भी बहुत कुछ हमने डिस्कस कर रहे थे, ये सब कुछ, ये सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ से क्या डिस्कस करना है, सबसे पहले आपको पहला क्या स्पीड ऑफ the sound, देखो स्पीड ऑफ the sound का हम फॉर्मूला पिछले वीडियो में देख चुके हैं। फॉर्मूला होता है स्पीड ऑफ the sound का गैस में क्या फॉर्मूला होता है, velocity equal to gamma into pressure upon rho, इसको बोलते हैं रो, इसको हम बोलते हैं density of gas, density of gas.
क्लियर? तो ये फॉर्मूला हमें याद रहेगा, velocity of sound in gas equal to gamma into pressure upon rho का अंडर रूट। क्लियर? अब होता है पहला चीज कि क्या प्रेशर का इम्पैक्ट साउंड के स्पीड पे पड़ता है? तो हमें वहाँ से फॉर्मूला से देखने तो लगता है कि हाँ भाई करता है, लेकिन एक्चुअली आइडियल कंडीशन की बात करें तो आइडियल कंडीशन में स्पीड बिल्कुल रिमेन सेम होता है, स्पीड बिल्कुल सेम होता है, चाहे प्रेशर को आप कम ज़्यादा क्यों ना करते रहो। ध्यान देना, प्रेशर कम ज़्यादा करोगे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा किस पे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा किस पे, वेलोसिटी ऑफ the sound पे। क्लियर? नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं कि क्या टेम्परेचर का इम्पैक्ट पड़ता है साउंड पे, साउंड की स्पीड पे, स्पीड की जो साउंड की जो स्पीड है उस पर फ़र्क पड़ता है टेम्परेचर का? हाँ भाई पड़ता है। दोनों speed of the sound directly proportional है टेम्परेचर के। टेम्परेचर आप गैस का इंक्रीज करोगे एकदम बहुत तेज़ी से दौड़ने लगेगा साउंड, टेम्परेचर स्लो करोगे स्लो होने लगेगा, स्लो स्लो स्लो। तो किस रेट से इंक्रीज और डिक्रीज करता है? देखो एयर, अगर आप जिस एयर की बात करते हैं उसका 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दे तो जो साउंड की स्पीड होती है वो इतने से इंक्रीज हो जाएगी, 0.61 मीटर पर सेकेंड से। क्लियर? 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करते हो तो आपको 0.61 मीटर पर सेकेंड से इंक्रीज हो जाएगा स्पीड ऑफ the sound अगर टेम्परेचर को 1 डिग्री सी से इंक्रीज करते हो। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या है, effect of humidity on speed of the sound. Humidity का मतलब क्या होता है कि वाटर में, सॉरी एयर में वाटर ड्रॉपलेट आ गया। क्लियर? क्लियर? तो अब क्वेश्चन उठता है कि वाटर ड्रॉपलेट आ गई, एक दो हम सिचुएशन ले लेते हैं, एक में वाटर ड्रॉपलेट नहीं, एक में गैस है। क्लियर? लेकिन हम एक कंडीशन पहले ही बोल रहे हैं कि भाई दोनों में इसमें और इसमें सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है, सेम नंबर। तो वाटर में जो है वो मॉलिक्यूल कौन सा होगा, H2O। लेकिन यहाँ पे मॉलिक्यूल कौन सा है, यहाँ पे मॉलिक्यूल कौन सा है, बताओ बताओ बताओ। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और भी भाई सिंपल बताओ, नाइट्रोजन ऑक्सीजन क्यों लिया है? नॉर्मल एयर में 99% तो यही दोनों है ना, तो तीसरे की बात ही कि नहीं करता है, करते हैं। क्लियर? कुछ भी हो सकता है, CO2 भी है थोड़ा, आर्गन भी है थोड़ा, लेकिन एक चीज़ तो फिक्स पता है, अगर मॉलिक्यूल सेम है, सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है, जैसे हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल है, नाइट्रोजन के एक मॉलिक्यूल है, तो इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? जैसे ऑक्सीजन का होता है 16 इंटू हाइड्रोजन का 1 1 1 इंटू 2, मतलब तो टोटल हो गया 18। लेकिन अगर ऑक्सीजन का बात करें, O2 का बात करें, तो ऑक्सीजन क्या होता है 16, 16 इंटू 2 32। तो ज़्यादा मॉलिकुलर मास किसका होता है? गैस का, एज कंपेयर टू ह्यूमिड। ध्यान देना, ज़्यादा मॉलिकुलर इसका है ड्राई, यानी हम ऐसा बोल सकते हैं कि मॉलिकुलर मास ड्राई एयर का ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू ह्यूमिड। कैसे होता है हमने बता दिया, क्योंकि ह्यूमिड में क्या है, H2O, उतना भारी नहीं, लेकिन गैस में क्या है, ऑक्सीजन, O2, N2, CO2। तो अगर मैं बात करूँ कि दोनों सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो आप बोलोगे भैया फिर हमें लिक्विड दिखाई क्यों देता है, गैस दिखाई नहीं देता? भाई इसलिए दिखाई देता है कि लिक्विड के ज़्यादा मॉलिक्यूल होते हैं एक जगह इकट्ठा, तभी दिखाई देता है। लिक्विड के ज़्यादा मॉलिक्यूल होते हैं तभी तो हम, आप ये कैसे पता चला हमें कि ज़्यादा मॉलिक्यूल? भाई हम क्या कैसे बात करते हैं कि सॉलिड में मॉलिक्यूल बहुत इकट्ठा इकट्ठा है, इकट्ठा इकट्ठा है। भाई कैसे इकट्ठा है? ज़्यादा मॉलिक्यूल है तब ना कोच कोच के एक जगह रखा हुआ है, नॉर्मल बात है ना। तो अब क्वेश्चन होता है कि ह्यूमिडिटी और इसका, तो एक चीज़ तो हमें पता चला ये है ह्यूमिड, हाँ सॉरी वो मेरा भाई एक्चुअल बुलाने लगा था, कोई इंपॉर्टेंट काम था। तो अब क्वेश्चन है कि ये है ह्यूमिड, ये है ड्राई। ह्यूमिड में ज़्यादा मास किस में ज़्यादा है? मास है इसमें ज़्यादा, मास ज़्यादा यहाँ पे है, मास कम। कब बात करते हैं? Same number of molecule, mass ज़्यादा तो क्या हो गया, दोनों की वॉल्यूम तो सेम है ना, दोनों सॉरी बॉक्स सेम ही है ना, हम ऐसा मान लेते हैं कि दोनों बॉक्स सेम है, तो इसकी डेंसिटी क्या होगी? कम होगी, इसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, डेंसिटी ज़्यादा। ये आप देखो, effect of humidity on speed of the sound. The speed of the sound is more in humid air than in dry air because density of humid air is less than the density of dry gas. मतलब किसकी है डेंसिटी, किसका ज़्यादा है? ड्राई का ज़्यादा है। डेंसिटी किसका ज़्यादा है? ड्राई का ज़्यादा है। तो एक चीज़ बताओ, आपने फॉर्मूला क्या देखा था? V equal to gamma pressure into rho. Density ज़्यादा तो वेलोसिटी कम, इनवर्सली है ना, velocity indirectly proportional to density. ये रो है ना, rho velocity indirectly proportional to density. तो जिसकी वेलोसिटी ज़्यादा, यानी इसकी ड्राई में क्या है, डेंसिटी ज़्यादा, ड्राई में डेंसिटी ज़्यादा तो ड्राई में वेलोसिटी कम, वही तो बता रखा है। Speed of the sound is more in humid, humid में ज़्यादा है भाई। ह्यूमिड में ज़्यादा कैसे है? क्योंकि ह्यूमिड कम डेंस है। क्लियर?
कोई दिक्कत नहीं। अब तीन टॉपिक है, तीनों आराम से आपको समझाऊंगा। कैरेक्टर क्या है साउंड वेव का, ये तीनों हम समझ लिए। हमें ये पता है कि टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी, ये याद कर लिया। रो के डेंसिटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी, और वेलोसिटी पे प्रेशर का कोई इम्पैक्ट नहीं होता है। ये अगर ये हम स्टैंडर्ड सिचुएशन दे तो आपसे, क्योंकि हमें फिजिक्स का इतना डीप में नहीं घुसना होता कि इतना डिटेल में पूछा है कि वो IIT JEE में पूछा जाता है, ये कुछ अलग कंडीशन दिया जाए। क्लियर? तो हमसे ये तीनों, हमें ये तीनों लाइन भी याद है ना, तो हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। क्लियर नहीं? ऐसे ही पूछता है, ऐसे पूछेगा कि प्रेशर को, अगर गैस के प्रेशर को बढ़ाया जाए तो वेलोसिटी ऑफ साउंड पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। Simple, normal, no effect. Clear? अब क्या है characteristic of sound wave. Sound wave का कैरेक्टर क्या क्या है, क्लियर है? सबसे पहला है, तीन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम डिस्कस करना है। पहला है इंटेंसिटी, और जिसको हम लाउड भी बोलते हैं। सेकंड है पिच, और थर्ड है क्वालिटी। देखो, पहला इंटेंसिटी, फिर पिच, फिर क्वालिटी, यही है। इंटेंसिटी हम साउंड लाउडनेस को बोलते हैं, पिच किसको बोलते हैं, पिच एक और है, और थर्ड है क्वालिटी। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इंटेंसिटी को। सिंपल है, intensity of a sound at any point in space is defined as amount of energy passing normally per unit area held that around that point per unit time. ऐसा यूनिट देखो, सिंपल हम बात करते हैं, अगर मान लो इस पार्ट की बात करते हैं, इस पार्ट से इस पार्ट, तो यहाँ पे एक टाइम पे, एक किसी भी टाइम पे मान लेते हैं, एक इस एरिया पे कितना एनर्जी यहाँ से फ्लो हो रहा है, कितना एनर्जी यहाँ से फ्लो हो रहा है। सिंपल, जितना ज़्यादा एनर्जी फ्लो होगा उस साउंड की, हम बोलते हैं ना साउंड बहुत ज़्यादा इंटेंस है, हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत ज़्यादा लाउड आ रहा है। क्लियर ना, कि हमें लगता है ना यार कितना ज़्यादा लाउड आ रहा है ये, क्योंकि एक पर्टिकुलर एरिया में बहुत ज़्यादा एनर्जी ट्रांसफ़र हो गया। क्लियर? तो सिंपल है, लाउडनेस को हम किससे डिपेंड करते हैं, लाउडनेस को it distinguish between loud और फीएबल। फीएबल का मतलब बहुत आराम से, मधुर भाषा नहीं बोलते हैं, मतलब मधुर एज ए सेंस नहीं बोल सकते, कम बोल सकते, कम ज़्यादा, कम ज़्यादा, मधुर नहीं बोल सकते क्योंकि वो हम आगे डिस्कस करेंगे। मधुर होता है जब साउंड बहुत फ्लैट होता है, हम डिस्कस करेंगे। It mainly depends upon the amplitude of the sound. Sound की एम्पलीट्यूड ज़्यादा है तो वो क्या है, लाउड है, यानी हम इतना बोल सकते हैं लाउडनेस किन पे इम्पैक्ट होता है, एम्पलीट्यूड पे। ये हमसे पूछा जा सकता है। क्लियर? तो वही है, देख लेते हैं और क्या क्या लिखा है कि इंटेंस, हाँ यूनिट देख लीजिए, इंटेंसिटी का यूनिट देखिए, एनर्जी पर यूनिट एरिया है ना, तो एरिया को हम क्या बोलते हैं, मीटर स्क्वायर नहीं बोलते। एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, watt per metre square. Clear. Intensity of the sound किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है? सबसे पहले देखो, सबसे पहले intensity equal to energy upon area है ना, है ना, है ना, सिंपल। तो इंटेंसिटी क्या है, inversely proportional to square of the distance, यानी मीटर स्क्वायर है ना, तो इंटेंसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है डिस्टेंस के स्क्वायर के। क्लियर है ना? मतलब कि जो पॉइंट ऑफ the source है यहाँ से हमें यहाँ चेक करना है, तो ये डिस्टेंस है एम, ये डिस्टेंस है एम, मतलब ये सोर्स यहीं से स्टार्ट हुआ, हम मान लेते वेव यहीं से स्टार्ट हुआ, तो यहाँ से स्टार्ट हुआ, तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है एम, तो इंटेंसिटी इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम स्क्वायर का, मतलब इंटेंसिटी इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है यहाँ से यहाँ के डिस्टेंस का स्क्वायर के।
Paytm card, Paytm card कथी करै के Paytm card के?
क्लियर। नेक्स्ट,
Paytm card के कथी करै छै? सेली वीडियो बनाबै छै, सेली वीडियो बनाबै छै। Paytm कार्ड के।
क्लियर। तो हमने देख लिया कि हमसे ये पूछा जा सकता है इंटेंसिटी और पॉइंट ऑफ सोर्स से उस पर्टिकुलर डिस्टेंस के बीच क्या रिलेशन है, तो इनडायरेक्टली रिलेशन है वो भी स्क्वायर का। क्लियर। अब क्या है, सिंपल, इंटेंसिटी आपको पता है एम्पलीट्यूड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लेकिन किस रेशियो में भाई, स्क्वायर के रेशियो में। इंटेंसिटी और एम्पलीट्यूड का मतलब क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो हम समझ सकते हैं इंटेंसिटी और एम्पलीट्यूड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वो भी स्क्वायर। इंटेंसिटी और वो पॉइंट ऑफ सोर्स मतलब इस यहाँ ये डिस्टेंस के बीच इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, लेकिन वो भी है स्क्वायर। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे देखते हैं, आगे क्या लिखा है, ये तो हमने डिस्कस कर लिया। Due to the intensity a sound appears loud. Normally बात है कि इंटेंसिटी का हमें लगता है साउंड बहुत ज़्यादा लाउड हो गया क्योंकि इंटेंस है। और फैंट, फैंट का मतलब एकदम आराम से लगेगा। Actually the sensation of a sound perceive in air by measured by another term is called loudness, which depends on the intensity of the sound and sensitiveness of the ear. मतलब क्या है कि हमें जो सुनाई देता है, हमारे कानों को जो सुनाई देता है, जो लाउडनेस हम जिसको बोलते हैं, हम बोलते हैं या तो लाउडनेस है या फैंट है, बहुत मतलब आराम से आवाज़ आया, ये डिपेंड करता है लाउड इंटेंसिटी पे। यानी इंटेंसिटी और sound loudness is not a single term. हम ऐसा नहीं बोल सकते कि लाउडनेस एंड इंटेंसिटी सिनोनिम्स है, नहीं, इंटेंसिटी का इम्पैक्ट होता है लाउडनेस पे, और क्योंकि लाउडनेस भी एम्पलीट्यूड पे ही डिपेंड करता है, इंटेंसिटी भी एम्पलीट्यूड पे ही डिपेंड करता है। क्लियर कि एम्पलीट्यूड का मतलब होता है वेव का जो ये फॉर्म होता है यहाँ, न्यूट्रल पोजीशन से जो टॉप पे होता है उसको बोलते हैं हम amplitude. Clear. Unit of the loudness के यूनिट को हम क्या बोलते हैं, बेल। प्रैक्टिकल यूनिट क्या है लाउडनेस का, डेसिबल, और which is equal to 1/10। मतलब देखो दो यूनिट है, एक याद रखो बेल, एक याद रखो decibel 1/10 of the bell, और एक है फोहन, PHON। Clear. तो इंटेंसिटी हमने समझ लिया। तो अब नेक्स्ट है पिच। तो पिच किस चीज़ पे डिपेंड करता है? पिच करता है कि कोई आवाज़ कितना श्रिलर है और कितना फ्लैट है। जैसे मान लो एग्जांपल लेते हैं, सबसे पहले हम ये समझ लें, हाँ यहाँ से, pitch is the characteristic of sound which distinguish sharp. Sharp लगता है ना कोई एकदम अजीब आवाज़ आ रहा है, क्लियर है ना। तो यानी पिच डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पे, क्लियर है ना। जैसे एक चीज़ आपको बता दूं वन से, हाँ देखो, pitch is the characteristic of sound which distinguish of sharp sound from a grave sound, मतलब शार्प साउंड और grave sound. Pitch depends on the frequency, higher ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा इसका मतलब ज़्यादा पिच होगा, और and shriller will be the sound, मतलब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा जो ज़्यादा पिच होगा तो क्या होगा, श्रिलर साउंड होगा। क्लियर। लेकिन फ्रीक्वेंसी कम तो पिच कम और साउंड का क्या होगा, थोड़ा ग्रेव होगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट टॉपिक है क्वालिटी। क्वालिटी क्या बात करता है, देखो पिच का मतलब है कि देखो साउंड थोड़ा इसमें क्या है, शॉर्ट लो फ्रीक्वेंसी आएगा, मतलब देखो या तो हाई फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होगा, हाई फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होगा, शॉर्ट वेवलेंथ, और हाई फ्रीक्वेंसी का मतलब हाई पिच। वेवलेंथ कम, वेवलेंथ कम का मतलब होगा भाई बहुत आराम से आवाज़ आ रहा है। वुमेन का पिच ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू मैन, ध्यान देना वुमेन का पिच ज़्यादा होता है, ज़्यादा पिच ज़्यादा, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, लेकिन वेवलेंथ तो कम हुआ ना, वेवलेंथ कम हुआ तो आराम से सुरीला आवाज़ जो होता है वो होता है। और श्रिलर मतलब सुनने लायक, फ्लैटर का मतलब थोड़ा फ्लैट होता है क्योंकि वेवलेंथ ज़्यादा होता है, फ्रीक्वेंसी कम, तो क्लियर। अब होते हैं कि अगर लाउडनेस और पिच दोनों बिल्कुल सेम है तो आप बता कैसे सकोगे। जैसे मान लो कोई ऐसा साउंड का वेव है जिसका एम्पलीट्यूड, दो वेव है जिसका एम्पलीट्यूड और पिच बिल्कुल सेम है, यानी सेम फ्रीक्वेंसी सेम एम्पलीट्यूड है, तब कैसे बताओगे किसका आवाज़ है? तब उस जगह पे यूज आता है टिम्ब्रे का। टिम्ब्रे का ये बताता है कि साउंड अगर सेम लाउडनेस यानी सेम एम्पलीट्यूड है, सेम पिच यानी सेम फ्रीक्वेंसी है, तब आप साउंड को जो डिफ्रैक्ट करते हो वो डिपेंड करता है क्वालिटी पे। क्लियर। जैसे आप डिपेंड करते हो कि ये गिटार का आवाज़ है, सितार का आवाज़ है। क्लियर।
तो क्वालिटी के बारे में और देखते हैं कि it distinguish करता है कि अगर सेम इंटेंसिटी सेम पिच से फेंका गया, the quality किसी पे डिपेंड होता है, नंबर पे, फ्रिक्वेंसी पे, रिलेटिव इंटेंसिटी पे, ओवरटोन्स पे, इन सब पे डिपेंड करता है। क्लियर। एक नया टर्म है इको। इको का सिंपल मतलब होता है जो आप घर में बोलते हो, घर एकदम बंद है, तेज बोलते हो, आवाज़ दोबारा सुनाई देता है, वही इको है, कोई दिक्कत नहीं है। साउंड जो कि रिफ्लेक्ट होता है हाई टावर से, माउंटेन से, इसको इको बोलते हैं। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक परफेक्टली एक लिया गया है डेटा है, मतलब ऐसा करके, मतलब करके देखा गया है तब उन्होंने डेटा लिया कि अगर आपको इको सुनना है तो मिनिमम डिस्टेंस, ध्यान देना, आप इस दीवार पे कुछ बोलना चाहते हो या आप यहाँ पे हो लेकिन आप बोलना चाहते हो तो ये रिफ्लेक्ट होके आपके कानों तक दोबारा तभी जाएगा जब ये डिस्टेंस मिनिमम आती लेस देन 6.6 मीटर होगा। ध्यान देना, अगर 6.6 मीटर से ज़्यादा ये डिस्टेंस हुआ, आप कुछ भी बोलते रहो ना, रिफ्लेक्शन नहीं आएगा। 6.6 मीटर से कम हुआ तभी रिफ्लेक्शन होगा। क्लियर। उसके बाद persistence of air, effect of sound on air is 1/10 second। ये याद रखो कि साउंड का इफेक्ट एयर पे हुआ उसको हम बोलते हैं परसिस्टेंस ऑफ एयर, ये होता है 1/10 second. Clear, 1/10 second. Due to the refraction sound is heard at a long distance in the night than a day. Obviously normal बात है कि रिफ्लेक्शन के कारण साउंड लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करता है नाइट में दिन की अपेक्षा में। क्लियर है ना? नाइट में क्योंकि बाकी आवाज़ भी रिफ्लेक्ट नहीं करती ना, बाकी जो साउंड वेव जा रही है बाकी आवाज़ या बाकी कोई चीज़ साउंड को रिफ्लेक्ट नहीं करती। क्लियर है ना? नहीं तो आप बोल रहे हो, जैसे आप एग्जांपल लेते हो, आप यहाँ पे कुछ बोल रहे हो, हल्ला कर रहे हो, आपका आवाज़ इसको सुनाना है, लेकिन यहाँ पे कोई और बंदा आके हल्ला कर रहा है, तो क्या ये आवाज़ इसको सुनाई देगी? नहीं सुनाई देगी ना, क्योंकि आपका आवाज़ इसके आवाज़ के साथ रिफ्लेक्ट कर रहा है बार बार। क्लियर। नेक्स्ट होता है रेजोनेंस। भाई ये जो टॉपिक सब है ना बहुत आसान है, मैं आपको आराम से समझाता हूँ। देखो, if a frequency of imposed periodic force is equal to the natural frequency of a body, the body accelerate with very large amplitude. This phenomena is called resonance. Simple है, आपसे इतना डिटेल में नहीं पूछेगा। देखो जैसे मान लो एग्जाम्पल लेते हैं कोई चीज़ में, जैसे मान लो एग्जाम्पल मैं पेन पे ऑलरेडी वाइब्रेशन दे रहा हूँ, ऑलरेडी वाइब्रेशन में पेन है, ऐसे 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 पेन चल रहा है, ऐसे पेन चल रहा है ऑलरेडी, और भी मैं इस पे जोर देने लगा, और भी मैं आवाज़ कर दिया, और भी थोड़ा एनर्जी दिया जिसके कारण इसमें वेव क्रिएट हो जाए। तो जो पुराना वेव ऑलरेडी जो इसमें है और नया मतलब नेचुरल जो वेव है इस पेन में, कि नेचुरली भी पेन ही थरथराता रहता है, और जो आपने ऊपर से दिया क्लियर। आपने इसको जो दिया वो अगर इक्वल है जो नेचुरल वेवलेंथ के, नेचुरल इसकी फ्रीक्वेंसीज के, क्लियर है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी के, तो दोनों क्या होगा, ऐड होगा, और ऐड हो जाएगा तो बहुत लार्ज एम्पलीट्यूड बनाएगा। बस नॉर्मल बात है, एक ऐसे था दोबारा भी ऐसे पे आ गया, तो ये दोनों और ये दोनों ऐड नहीं हो जाएगा। क्लियर। अब इंटरफेरेंस ऑफ साउंड का मतलब क्या होता है कि भाई दोनों आके मिल रहा है, normal. Interference of the sound का मतलब है दो साउंड आके मिल रहा है। साउंड आके मिलने का मतलब क्या होता है, साउंड वेव की बात करते हैं। क्लियर है ना। The modification और redistribution of energy at a point due to superposition of two और sound wave same frequency. Simple बात है, दो है, एक वेव इधर से जा रहा है, एक वेव इधर से जा रहा है, दोनों जैसे एक वेव यहाँ और एक वेव आया ऐसे, दोनों सेम फेज में है ना। फेज का मतलब देखो, अगर एक वेव आया वो ऐसे है, दूसरा वेव आया वो है कुछ ऐसे, तो दोनों अलग अलग फेज में है ना, ये अलग फेज में है क्योंकि इसका पॉइंट ऑफ सोर्स यहाँ पे, इसका पॉइंट ऑफ सोर्स यहाँ पे, तो दोनों अलग अलग फेज में, ये अलग फेज में है, ये अलग फेज में है, तो दोनों अगर सेम फेज में देखा, if the wave meet at a point at same phase, same phase में अगर आया तो दो साउंड का इंटेंसिटी है दोनों जुड़ जाएगा। आपको नहीं लगता ये वाला और ये वाला दोनों जुड़ नहीं जाएगा, तो ये वाला दोनों जुड़ेगा, तो such interference is called constructive interference. आपको ने सिंपल बोलना कि दो मिलकर कंस्ट्रक्ट किया, एक घर बनाया, काफ़ी इंटेंसिटी हो गया। क्लियर। लेकिन अगर दोनों अपोजिट फेज में हो गए तो उस समय एकदम मिनिमम आवाज़ हो जाएगा, मिनिमम। जैसे कोई आ रहा है इधर से और कोई वेव इधर से आ रहा है, कोई वेव इधर से आ रहा है, तो लौट के टकरा के ख़त्म कर सकता है ना, ऐसे हो जाता है। स्टेशनरी वेव का मतलब वही होता है कि एकदम ख़त्म कर देना। इंटरफेरेंस का मतलब होता है कि डिफरेंट फेज में होंगे तो कुछ ना कुछ बचेगा, जैसे सेम फेज में होंगे तो बहुत ज़्यादा आवाज़, थोड़ा डिफरेंट फेज में होगा तो थोड़ा कम आवाज़, लेकिन दोनों अगर अपोजिट साइड से आ रहे हैं और दोनों बिल्कुल अपोजिट फेज में हैं, देखो when two progressive wave same type, जैसे लॉन्गिट्यूडनल है या दोनों लॉन्गिट्यूडनल है या दोनों ट्रांसवर्स है, सेम एम्पलीट्यूड है, सेम टाइम पीरियड है, तो क्या होगा, सीधा सीधा सारा कट जाएगा, सीधा सीधा सारा कट जाएगा। मतलब सिंपल ये बता रहा है कि एक ऐसे आ रहा है और एक ऐसे आ रहा है, सब कुछ सेम है, मान लो सब कुछ सेम है, तो ये आपस में ही कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमें लगेगा कि ये वेव एकदम रुक गया है, तो लगेगा ना स्टेशनरी टाइप का। क्लियर है ना, जब अपोजिट डायरेक्शन से आता रहे तो। क्लियर। डिफ्रेक्शन का ना मतलब सिंपल है, आप कुछ बोल रहे हो, टकरा के इधर लग गया, टकराया इधर गया, मतलब कुछ जैसे ऐसे है तो टकरा के आपके पास पहुंचेगा, लेकिन कुछ ऐसे है तो यहाँ से टकरा के इधर गया ना। क्लियर। इधर से टकरा के आपके पास कैसे आएगा, कुछ सोच ही नहीं सकते ना। टकराते के तभी आता है जब ये नॉर्मल है, नॉर्मल 90 डिग्री पे है, मतलब 90 या थोड़ा कम ज़्यादा है। क्लियर। ऐसे है तो आप टकरा के इधर जाएगा ना, सिंपल नॉर्मल सोचो ना।
डिफ्रेक्शन ऑफ साउंड का मतलब wavelength of a sound is order 1 metre, of is order 1 metre। कोई ऑब्स्टेकल आया रास्ते में, टकराया उसके एज से और प्रोपागेट हो गया दूसरे तरफ। क्लियर। डॉपलर्स इफेक्ट क्या होता है? देखो सिंपल एक चीज़ बता रहा हूँ। आप एक गाड़ी पे हो, आप बाइक चला रहे हो, तो आप सीटी बजाएं, तो सीटी जो बजाओगे आपको जो साउंड सुनाई देगा, क्या आप वही साउंड सड़क पे बालक सुनाई दे? नहीं, नहीं सुनाई देगा। और दोनों को अलग अलग साउंड सुनाई, इसको थोड़ा कम सुनाई देगा। और एक और चीज़, आप दोनों के बीच रिलेटिव डिस्टेंस जितना दूर होगा, मतलब आप जितना आगे चले जाओगे, ये बंदा तो रुका है आराम से, तो इसको जो साउंड है सुनना बंद होता जाएगा, धीरे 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 जो साउंड है वो कम होता जाएगा। डॉपलर इफेक्ट यही बताता है। If there is a relative motion between a source of sound and observer, ये सोर्स ऑफ साउंड है आपका बाइक और ये ऑब्जर्वर है खड़ा मैं, तो दोनों के बीच रिलेटिव मोशन है। रिलेटिव मोशन का मतलब हम दोनों अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं। जरूरी नहीं है मैं खड़ा हूँ या बैठा हूँ, मैं सॉरी एक ही बात हो गई, जरूरी नहीं है मैं रुका हूँ या चल रहा हूँ, लेकिन हम दोनों के बीच कुछ भी रिलेटिव मोशन हो रहा है ना, चाहे ये इस डायरेक्शन में हो या इस डायरेक्शन में भी हो, लेकिन आपका 20 हो, 20 से चले हो, आपको 10 से चले हो, तो दोनों के बीच डिस्टेंस तो है ना, रिलेटिव मोशन तो है ना। क्लियर है? रिलेटिव मोशन तभी नहीं होता जब आप 20 से, मैं भी 20 से, और दोनों एक साथ हो। क्लियर? तो रिलेटिव मोशन जब दो, यहाँ पे लिखा है relative motion between source of a sound, ये आपका गाड़ी और मैं, the apparent frequency of a sound heard by the observer is different from the actual frequency. Obviously जो आपके साउंड की एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है और जो मैं सुन रहा हूँ दोनों अलग अलग हो, नॉर्मल बात है ना, इसमें क्या समझना। क्लियर? डिस्टेंस बढ़ेगा तो साउंड घटेगा, डिस्टेंस कमेगा तो साउंड बढ़ेगा, तो नॉर्मल है। अब है मैक नंबर है। मैक नंबर क्या बोलता है? मैक नंबर सिंपल है, आप ये नाम नंबर सुनते होइएगा जब एयरक्राफ्ट वगैरह बनता है ये तो बोलते हैं इसकी स्पीड इतनी है। रेशियो होता है, Mach number is a ratio, किस किस के बीच? एक होता है जिस ऑब्जेक्ट की बात करो उसकी speed divided by speed of the sound. Clear है? स्पीड ऑफ the sound कितना होता है? 360 के आसपास होता है। क्लियर? तो ऑब्जेक्ट की speed divided by speed of the sound, तो इसको हम एक मैक नंबर देते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट जो साउंड के स्पीड से तेज़ी से चल सकता है उसको हम सुपरसोनिक बोलते हैं। अगर कोई किसी ऑब्जेक्ट का स्पीड साउंड के स्पीड के 5 गुना से भी ज़्यादा है उसको हाइपरसोनिक। अगर दोनों सेम है उसको ट्रांसोनिक। अगर ऑब्जेक्ट की स्पीड साउंड के स्पीड से कम है उसको सबसोनिक बोलते हैं। ये हमारा क्लियर हो गया। क्लियर? नासा के वेबसाइट से मैंने लिया है। अब क्या है शॉक वेव क्या होता है?
देखो शॉक वेव होता है a body moving with supersonic speed. Supersonic का मतलब क्या है, मैक नंबर 1 से ज़्यादा। Air leaves behind the conical region और disturbance which spread continuously, such a disturbance is called. Simple है, मैक अगर 1 से ज़्यादा है तो जो एयरक्राफ्ट मूव कर रहा है वो पीछे एयर को छोड़ता जाएगा, एयर को छोड़ेगा तो जो एक कॉनिकल शेप बनाते जाते हैं यहाँ पे, और डिस्टर्बेंस यहाँ पे जनरेट होता है, डिस्टर्बेंस जनरेट होता है, उसी को हम बोलते हैं shock wave. Clear. The wave carries huge energy और may even make cracks in the window pane और even damage the building. Clear. उसका बो वेव क्या होता है, अगर मोटर वेट सी में ट्रैवल कर रहा है साउंड की स्पीड से ज़्यादा, तो वहाँ पे जो वेव, वहाँ पे जो डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है उसको बो वेव बोलते हैं। क्लियर। जैसे शॉक वेव था ना, वैसे ही बो वेव है। क्लियर, बस यही है हमारा। और कुछ देख लेता हूँ है, हाँ सिंपल। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि शॉक वेव एयर में होता है तो वो वेव कहाँ पे होता है, एयर में होता है, सॉलिड में होता है, गैस में होता है, लिक्विड में होता है, कहाँ पे? तो आप बोलोगे लिक्विड। क्लियर। तो हमारा ये भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हमारा आएगा हीट। और एक चीज़ और मैं बता दूंगा, आप बता सकते हो कि क्या हम लोग लाइव क्लास ले सकते हैं लूसेंट का? तो अगर ले सकते हैं तो थोड़ा आप लोग क्या कर सकते हैं, कुछ मुझे इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत है, तो आप लोग अगर कर सकते हो तो Contribute कर सकते हो, थोड़ा ज़्यादा नहीं, मिनिमम मैं बोल रहा हूँ 10, 20, 50, इससे ज़्यादा मैं बात ही नहीं करता हूँ। क्लियर, या जो आपकी मर्जी हो। तो अगर आप Contribute करेंगे तो हमारे पास दो चीज़ होगा, जैसे मेरे पास लैपटॉप है, अगर हमारे पास एक आ जाए जो पेन टैब नहीं आता है वो आ जाए, क्योंकि ये तो बहुत बेकार है, और उसके अलावा एक वेबकैम आ जाए और थोड़ा लाइटिंग वगैरह अच्छा से हो जाए, तो हम लोग आराम से, क्योंकि मैं करा दे रहा हूँ, हम लोग चाहते हैं कि क्योंकि जब मैं biology स्टार्ट करूँ तो बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट करके करूँ, तो ज़्यादा नहीं लगेगा। तो आप जितना Contribute कर सकते हो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में सारा नंबर दिया हुआ है। चलिए, thank you so much.